सर्वप्रथम आदरणीय बापूजी महाराज को नमन। वो भले ही हमारे बीच में मौजूद नहीं है तो क्या हुआ, हमारे दिल में तो बैठे हुए हैं। मेरे ख्याल से जिस तरह मैंने नमन किया है उस तरह यहाँ बैठे हुए सभी भक्तों ने उन्हें नमन किया होगा। और आए हुए यहाँ सभी भक्तों को आचार्य Drona का प्रणाम स्वीकार हो। और यदि Mahabharat की भाषा में कहूं तो यही कहूंगा, मेरे प्रिय शिष्यों, आयुष्मान भव। माताओं और बहनों को भी आशीर्वाद अवश्य दूंगा, आचार्य Drona हूं। अखंड सौभाग्यवती भव। सहस्त्र पुत्रवती भव का आशीर्वाद नहीं दूंगा, क्योंकि यही आशीर्वाद एक बार पितामह भीष्म ने माता गांधारी को दे दिया था और सौ पुत्र पैदा हो गए थे और सौ के सौ निकम्मे ही पैदा हुए थे। पुत्र हो तो आसाराम बापू जी जैसा हो। दोस्तों, आशीर्वाद का कभी-कभी सिलसिला भी उल्टा हो जाता है। जैसा कि अभी-अभी आपको बताया है कि मैं बॉलीवुड से आ रहा हूं, बहुत अधिक व्यस्तता रहती है, लेकिन उसके बावजूद भी हम सभी का समाज के प्रति थोड़ा बहुत दायित्व है, चाहे वो कलाकार हो, पत्रकार हो, साहित्यकार हो, आईएएस ऑफिसर हो, डॉक्टर हो, सब हो। मुझे ऐसा लगता है कि हर एक को अपना अपना धर्म निभाना चाहिए। और जैसा कि Mahabharat में कहा गया है, भगवान कृष्ण वहां भी थे, Mahabharat में कहा गया है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवति भाव अद्भुत्थाम अधर्मस्य तदात्मानं सजानम। जब जब धर्म की हानि होगी तब तब मैं प्रकट होऊंगा, ऐसा भगवान कृष्ण ने कहा है।
साधु संत हमारे जीवन की धरोहर हैं और इस धरोहर को हम सब ने मिलकर प्रयास करना है कि ये धरोहर पर कभी कोई आंच ना आए। इस धरोहर को हम सब बचा कर रखें। दोस्तों, भारतीय संस्कृति के संरक्षण में सदा साधु संतों का योगदान हमेशा रहा है। इस समाज को आगे बढ़ाने का और समाज के उत्थान के लिए साधु संतों ने हमेशा अपना एक बहुत बड़ा योगदान समाज को समर्पित किया है। जब कभी एक अच्छा समाज बनाने की हम बात करते हैं, एक अच्छा परिवार बनाने की बात करते हैं, तो साधुओं की वाणी हमारे कानों में गूंजती है, जिससे हम कभी गलत राह नहीं चलते हैं, एक अच्छी राह चलते हैं। कबीर दास जी ने कहा था, गुरु गोविंद खड़े काके लागू पांव, बलहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। साधु संतों के पास ही प्रभु के पास जाने का मार्ग होता है। और जो हमेशा जब भी हम अंधकार में बैठे रहते हैं तो वो अंधकार से निकालकर हमको उजाले की तरफ ले जाते हैं। भारत की आज़ादी के पूर्व काल में भी स्वामी विवेकानंद, श्री रामकृष्ण परमहंस, महर्षि अरविंद और अन्य संतों ने सांस्कृतिक एवं आध्यात्मिक योगदान को हम भूल नहीं सकते हैं। सत्य साईं बाबा, श्री राम आचार्य, आशाराम बापूजी, महर्षि योगी, योगाचार्य रामदेव जी आदि अनेक संतों ने देश को नैतिक एवं चरित्रिक पतन से बचाने के लिए अपनी संपूर्ण जीवन की तपस्या एवं संघर्ष को आगे रखा है।
हमारे देश में करोड़ों की संख्या में जनता की आस्था के प्रतीक संतों की मीडिया द्वारा अपमानित रूप से दिखाया जा रहा है। जनता और कानून को गुमराह करने का प्रयास किया जा रहा है। तो मेरा आप लोगों से सभी से आग्रह है कि आप लोग अपना अमूल्य योगदान इसमें दें। मुझे एक कहानी याद आ रही है जिसमें कहा था कि एक जंगल में सभी जानवरों ने मिलकर कहा कि भाई राजा का चुनाव किया जाना चाहिए। जब राजा का चुनाव किया जाना चाहिए तो सभी जानवरों ने मिलकर शेर को राजा नहीं बनाया, बल्कि एक बंदर को राजा बनाया। बंदर राजा बनने के बाद बहुत खुश हुआ और वो पूरे जंगल में घूमने लगा। एक दिन शेर आया और उसने बकरी के बच्चे को पकड़ा और ले गया और गुफा के अंदर ले गया। बकरी दौड़ी दौड़ी गई बंदर के पास, बोली राजा मेरे बच्चे को शेर उठाकर ले गया है, आप मेरा बच्चा लाकर वापस कर दें। बंदर गया शेर की गुफा के पास और बाहर से जब देखा उसने दृश्य, शेर अंदर गुफा की माद में बैठा हुआ था, बकरी का बच्चा भी वहीं बैठा हुआ था। लेकिन बंदर की हिम्मत नहीं पड़ी कि शेर के पास जा सके। तो गुफा के बाहर जितने भी सारे पेड़ थे, बंदर उन पेड़ों के ऊपर उछलता रहा, कूदता रहा। छह दिन बाद जब कोई नतीजा नहीं निकला तो बकरी छह दिन बाद फिर बंदर के पास पहुंची, बोली राजा जी मेरा बच्चा कहाँ है? तो बंदर बोला मेरी भाग दौड़ में अगर कोई कमी रह गई हो तो बताओ भाई। ये कोई कहानी नहीं थी, एक तात्पर्य था, कहने का मतलब था कि यदि सत्ता बंदर के हाथ में रहेगी तो वो इधर उधर कूदता ही रहेगा। आप लोगों ने शेर बनना है और शेर बनकर अपनी हक की लड़ाई को जीतना है।
जब जीवन में आप लोग शेर बन जाएंगे तो आपको कोई बंदर डरा नहीं पाएगा। और हमारे बापू को बंदरों की जरूरत नहीं है, शेर की जरूरत है। मैं आप लोगों के बीच में आज यहां आया, उसके लिए मैं अजय भाई, अशोक भाई, घनश्याम नंद जी, डॉक्टर सुमन जी, जगत गुरु पंचनंद जी महाराज, धर्म रक्षा के सभी पदाधिकारी, माननीय बापू भाई जी, तनु भाई जी और हमारे आचार्य जी चक्रपाणी जी, जो हमेशा संतों को बचाने में आगे रहे हैं, संतों को आगे ले जाने में हमेशा इनका रोल बहुत आगे रहा है, इनका हार्दिक अभिनंदन और आचार्य चक्रपाणी जी को मेरा नमन। आप सब लोगों का आभार। आया हूं तो एक डायलॉग भी सुनाकर जाऊंगा Mahabharat का, सुनेंगे ना? ये डायलॉग उस वक्त का है जब दुर्योधन, देखिए एक बात और बताना चाहूंगा कि आपके जीवन में दुर्योधन और मामा शकुनियों की कमी नहीं है। रूप और आकार बदले हुए हैं। हजारों साल पहले भी दुर्योधन थे और आज भी दुर्योधन हैं। आपने अपने जीवन में आपके अगल बगल में अगर कोई भी दुर्योधन दिखे या मामा शकुनी दिखे तो उसे आप लोग बाणों की शैया में सुला दें। ये डायलॉग उस वक्त का है जब आचार्य Drona रणभूमि में खड़े हैं और दुर्योधन कहता है कि आप हमारे प्रधान सेनापति हैं, लेकिन युद्ध, युद्ध आप पांडवों के पक्ष में कर रहे हैं। तब आचार्य Drona कहते हैं, अपनी नाक की आंच धीमी करो दुर्योधन, ये मत भूलो कि तुम आचार्य Drona से बात कर रहे हो, उन असहाय पांडव पुत्रों से नहीं। मैं तुम्हारे एक एक शब्द का उत्तर अपने बाणों से दे सकता हूं। रणभूमि और क्रीड़ा भवन में अंतर करना सीखो। युद्ध हमारे पक्ष में है, किंतु युद्ध का परिणाम हमारे पक्ष में नहीं है। अर्जुन को युद्ध भूमि से दूर हटा दो, मैं युधिष्ठिर को बंदी बनाकर तुम्हें सौंप दूंगा। हां, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूंगा, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूंगा।
प्रिय मित्रों, हमारे बापूजी भी इसी चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं। आप सब लोगों ने अर्जुन बनकर उन्हें इस चक्रव्यूह से निकालना है, यही आशा करता हूं। और जाते जाते बापूजी के लिए एक शब्द बोल के जरूर जाऊंगा। चश्मे पुरनम खरीद सकता हूं मैं, जश्न बरहम खरीद सकता हूं मैं, मेरी खुशियां अगर बिक जाएं दोस्तों, मैं बापूजी के हर गम खरीद सकता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप लोगों का। आप लोगों ने मेरी बात को शांतिपूर्वक सुना। मुझे ऐसा लगता है कि आप जब घर जाएंगे तो आप मेरी इस बात के बारे में सोचेंगे कि मैंने कितनी गहराई वाली बातें आपको कह दी हैं। यहाँ जितने भी संत समाज के लोग बैठे हुए हैं, साधु समाज के लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने सभी लोगों ने अपनी वाणी, अपनी भाषा द्वारा बहुत अच्छी चीज़ें कही हैं, जिन्हें मैं बहुत देर से सुन रहा था। मुझे बहुत अच्छा लगा। संत, साधु संत समाज पे हम गर्व करते हैं। हमारी ये धरोहर है और आप सबने इस धरोहर को बचाना है। जय हिंद, जय भारत।